हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमार य्टूब चैनल अब्राइट एजुकेशन में आज हम लेकर आ रहे हैं जीएस के राजविषेख कब हो था जो शिवाजी महारास दे उनका राजविषेख कब हो था पहले है 1674 दूसरे 1680 तीसरे 1670 और 14 आपका 1664 इसका आंसर होगा सिवाजी का राजविषेख हुआ था 1674 में ये हुआ था आपके राइगड के किcommittee में ठिक हाँ भाठा ॰ाइगड के किले मे प्रियासा से इश्वर्चंद्र विद्या शागर के सुरूवा था 1856 विद्वा अधिन्यम पारित वाथा 1829 में पारित वाथा कौन सतिपर्था विरोधी अधिन्यम ठीक है 1839 में वाथा सतिपर्था विरोधी अधिन्यम ठीक है 1844 में नरबली पर्था को समाप किया गया था 1839 में सतिपर्था को समाप किया गया था 1844 में नरवली परता को खतम किया था और 1839 में आयता सारदा एक्ट सारदा एक्ट आयता ठीक है इसमें क्या आता बालिकाओं की सादिक उम्र को क्या कर जाता 14 साल कर दिया था ठीक है उसके बाद तुह तीशरा क्षेशन है वो है फ्रांसीशियों का परभुत्ता भारत के किस युद के उपरांद खतम हो गया था जो फ्रांसीश थे भारत में उनका परभुत्ता भारत में किस युद के बाद समाप्त हो गया था सिरीरंगपटम वाणिवास पलाशी और बकसर वाणिवास के युद के बाद इनका क्या हो गया तär इन्होंना अंगरीजों से संधि कर लिए तो अब यह अंगरीज में यहां पे क्या अपनी सेना अगरे नहीं रख सकते हैं खाली इनको क्या यहां पे व्यापार करने का क्या अधिकार था किनको फ्रांसिजों को और सारे अधिकार किसके पास आये थे अंगरीजों के पास आ गे थे ठीके अगला क्वेशन है बक्सर का युद का विजेता कौन था क्लाइब, हेक्टर मुनरू, स्ट्वर्ड और मीडोज तो जो बक्सर का युद हुआ था 1764 में ठीके बक्सर का विजेता था अंगरीजी सैनापती वो था आपका क्वान हेक्टर मुनरू ठीके क्लाइब उसके बाद आया था भारत 1665 में और इसको इसने था फिर इलाबाद की संदिगी थी, क्लाइब ने काँपे 1660 में अगला क्वेशन है, अाल इंडिया ट्रेड यूनियन कॉंगोरेस के पर्थम अध्यक्ष कौन थे अलिये ट्रेड यूनियन कॉंग्रेस के पर्थम अध्यक्ष मैं में जुशी, लाला लाज पत्राई, जवालाल नहरों और दिवा फिर आता है अगला क्वेशन च्छाटमा क्वेशन है आपका भारत में उत्तरदाई सासन का सूत्रपात किस एक्ट को माना जाता है किस वर्ष के एक्ट को भारत में उत्तरदाई सासन का तो कौन सा एक्ट भारत में उत्तरदाई सासन का सूत्रपात है भारत सरकारे दिने हम 1900 इसका अंसर होगा 19, बाराशकार जिर्म 19, 19 क्या था, भारत में उत्तरदाई सासन का, क्या था ये, सूत्रपात, ठीक है, इसका अंसर हो जाएगा D, ठीक है, D इसका अंसर हो जाएगा, फिर अगला है, निम्ण घटनाओं को सही क्रम में लगाई, जो ये घटनाओं हुई, इनका सही क्रम क्या है कारनेवली स्कोर्ड, नौर्थ रेगुलेटिंग एक्ट और पिट इंडिया एक्ट, पहली कौनसी घटनाओं हुई थी, पहली घटनाओं हुई थी, आपके कौनसी, नौर्थ कार रेगुलेटिंग एक्ट, पहले ये बाद पहले नम्मर पे, ठीक है, फिर कारनेवली स्कोर सुरी फिर दूसरी आया था पिट्ट इंडिया एक्ट छिक है फिट्स इंडिया एक्ट आय था दूसरी अठणी आज का समुट्र then तो कारनेवली स्कोर था यह था त्री स्रे नमर आज़ दो अगटना अंगरेजी साशन के दौर और 1947 ब्रह्मा जो आत्क क्या है म्यामार है उसको किस से लग किया गया था 12 सरकार अधनियम 1935 इसका सयांसर हो जाए ठीक है 1857 की क्रांथी कहां से शुरू हुई थी 1857 की क्रांथी कहां से शुरू हुई थी दिल्ली, मेरट, कानपुर, लखनु 1857 की क्रांथी शुरू होती कहां से मेरट से मोपला विद्रू, निम्न मैंसे किस राजमे हुआ था ये किर्शकों का विद्रू हुथा मुसल्मान किर्शक थे, उनका विद्रू हुथा मोपला तो ये आपका किस राजमे सुरू हुआ था किस राजिम होता है यह आपका वात रहत केरल में ठेक है अगला है आपका निम्न मैंसे किस आंदोलन का नेत्त्व गानी जी ने नहीं किया खेडा सत्यागरा, बारदोली, सत्यागरा, अशयोग आंदोलन या चंपारण आंदोलन तो किस आंदोलन का नेत्त्व गानी जी ने नहीं किया था तो इसका सही आंसर हो जाएगा बारदोली ठीक है यह बर्दोली प्रिंट वार पर इसको बार्दोली है ठीक है इसका जो नेतर तो किया था सरदार पटेले अगला क्वेशन है राजा राम मोहन राएने मिराज उल अगबार राजा राम मोहन राएने मिराज उल नहीं मिराज उल अगबार ठीक है मिराज उल अगबार किस भासा में प्रकासित किया जो राजा राम मोहन राएने का अगबार था मिराज उल यह किस भासा में प्रकासित किया गया था अंग्रेजी हिंदी बंगाली यह फारसी ठीक है तो यह हुआ था आपका किस भासा में, इसका अंसर हो जाएगा आपका फार्सी भासा में, ठीके, तो फार्सी भासा में यह अगवार क्या हुआ था, प्रकासित हुआ था, अगला क्वेशन है आपका, निम्न मैंसे कौन सा हिंदी का पर्थम समाचार पत्र था, निम्न मैंसे कौन तो जो हिंदी का पर्थम समाचार पत्र था वो ता आपका उदन्त मार्था ठीक है यह जो यह समाचार धरपण था यह बांगला का पहला साप्ताइक अगवार था बांगला भासा का फास विकली साप्ताइक अगवार था ठीक है बंगाल इसका भारत इसका भारत रिए आँग्रेजी भासा में था अगवारत लीक दर्सन बंगाल का पहला बंगला का फक्रस्पल मासिक पत्रिकावर था लेकिन पहले साप्ताइक थी और दिख दर्शन क्या था बांगला का फर्स्ट मासिक पत्रिगा और हिंदिय का कौन था उधन्द मार्थ चौद्वा क्वेशन है निम्न मैंसे कौन सा आयूग सिक्छा से संबंधित नहीं है सेडलर आयो रोयल कमिशन राधा क्रिश्न आयो और कोठारी आयो निम्न मैंसे कौन सा आयो इक्छा सा संबंधित नहीं है तो यह आपका रोयल कमिशन तो रोयल कमिशन आया था 1928 में एरविन के द्वारा लाया गया था यह 2008 में आया था यह किसके सम्वेन दीर किरसी संबंधित था रोयल कमिशन ठीक किसके दारा लाया था जो hard बागे जो सेडर आया था ये भी सिख्चा से संब्धिता ये किसके लिए था विश्व विद्यालाई था विद्यालाई के लिए था विद्यालाई के लिए राधा कृष्ण नायू यह आपको नॉमबर ये सिख्चा से संब्धित नहीं था निम्न मैंसे कौन परसिद्ध नेता भारतिया राष्ट्या कॉंग्रेस के अध्यक्ष नहीं बने निम्न मैंसे कौन परसिद्ध नहीं था भारतिया राष्ट्या कॉंग्रेस के अध्यक्ष नहीं बने ठीक है आपके ऑप्शन है बाल तो जब यह अध्यक्स बने तो उसी टाइम पर्थम भारत्य मैला जिसने क्या इंडियान नाशनल कॉंग्रेस के क्या अधिवेशन बहासन दिया था वो थी कादंबरी गांगुली तो उस टाइम अध्यक्स था आपके क्वाण फिर गोपाल कृष्ण गोखले बनते उन्नीस सो 2005 में कॉंगरिस का हो जाता है जब बंगाल का हो जाता घुक्राइब फिर आप पॉलिटी के क्वेशन है अगला क्वेशन है सोलवान शमिदान सभार ने राष्ट्याद्वच को कब अपनाया 24子जनरी 1950 22 सुलाई 1947 26 used आरी 1950 9ड्यशमर 1946 ज़ो हमारी शमिदान सभार की जिने हमारा शमिदान का या किया है लिख calibration है उसने राष्ट्याद्वत तिरंगे को कब अपनाया तो यह अपनाय थे इन्होंना 22 July 1947 को, ठीक है, 24 January 1950 को क्या, 24 January 1950 को इन्होंना अपनाय था राष्टे गीत, ठीक है, 26 January 1950 को लागो हुआ था हमारे समिदान, ठीक है, और 9 December 1946 को क्या, समिदान सवाखी फर्स्ट मीटिंग भी थी, फर्स्ट बेटा का भी समिदान सवाखी 9 December 1944, और राष्टे द्वाजकों का पनाय थे तिरंगा को, यह अपनाय 22 July 1947, समिदान सवाखे, अगला क्वेशन है, पॉलिटी का ही, सत्रम, समिदान सवाखे, मौलिक अधिकारों की उप समिथी के अध्यक्स थे, शमिदान सवाखे, मौलिक अधिकारों की उप समिथी, समिथी यह उप समिथी ठीक है, क्वेशन द्यान से पढ़ना के अध्यक्स थे, जेवी क्रिपलानी, एच्सी मुखरजी, सर्दार पटेज, और डॉक्टर राजिन प्रचार, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका जेवी क्रिपलानी, जो एच्सी मुखरजी थे, यह अलप शंक्यक्त, उप समिथी के अध्यक्स थे, सर्दार पटेल, सर्दार पटेल के अध्यक्स थे, विधान, जो प्रांतिय समिथी के अध्यक्स थे, और मौलिक अधिगार समिथी के अध्यक्स थे, यह समिथी के अध्यक्स थे, मौलिक अधिगार समिथी के अध्यक्स कौन थे, सर्दार पटेल, और उप समिथी के अध्य के डिल्ज को घेविक के रप्लाने डॉक्टर राजीन पर साथ के य होमने प्रस्तावनमे अगला क्वेशन की प्रस्तावना में समाजवादी स्फित धर्म के द्लारा की समयदान की द्रसाot a वह खंड था ये सब समिदान के कि संसोतन के द्वारा हमारे शमिदान में जोड़ेगे हैं 61, 42, 86 और 102 इसका अंसर हो जाएगा आपका 42 समिदान संसोतन है ठीक है जो 61 समिदान संसोतन था इसमें क्या जो मतदान की आई थी वो कर दी थी 21 से 18 कर दी थी ठीक है इसके बाद क्या हुआ जो 86 समिदान संसोतन हुआ इसमें क्या हुआ इसमें बच्चों के लिए इसमें निसिल्क शुक्छा 6-14 साल के बच्चों के लिए एक नया अनुछे जोड़ा गया 21 21 में हमारे शमिदान में ठीक है नया जो मारा मॉलिक अधिकार है 21 यह जोड आ गया कब उन चियासे में सम्धान संसर और 122 सम्धान संसर तों किस लिएट यह ओवी सी आयोग से पिछडा वर्ग आयोग पिछडा वर्ग आयोग को समवेज धानिक मानिता दीगें अगला question है आपका नयालाई द्वारा सारवजनिक अधिकारियों को उनके कारे के बारे में पूछने के लिए कौनसी रिट जारी की जाती है आपको पता होगा रिट पांच परकार के होते हैं अधिकारियों के लिए की जाती है अधिकारियों के बारे में रिट डाली है वो अधिकारियों के लिए किसी की जगह के नौकरी पर चले जाता है यानि कि आपको किसी ने कि मौलेक अधिकार आपका कहीं पराक्व किसी सेट का नहुत है boost लाई लगा इदिए आपके कोट में रडिड़ लेँगे तो वह क्या हो तहा अधिकार प्रतिसर चाहिए प Tôi अगला है मूल कर्टब्य को किस समिति के सिपारिश पर शमिदान में शामिल किया गया जो हमारे मूल कर्टब्य है जो हमारे भाग कितने में आते हैं आपके भाग आते हैं ये 4a में एक नया भाग बनायागा 4a उसको किस समिति के सिपारिश पर शमिदान में शामिल किया गया तो हमारे जो मूल कर्तबे हो कितने 11 है ठीक है पहले 10 तेसमें फिर एक और एड किया गया 11 होगे तो वो किस समय ते कि इसे पारिश पर समिदान में सामिल किया गया है तो यह वो किये गये हैं स्वाणने सिंग समयति 1976 स्वाणने सिंग समयति 1976 के कहने पर यह क्या हमारे समिदान में सामिल किये गये हैं हमारे जो मूल करतबे हैं ठीक है जो हमारे क्या हैं मूल करतबे हैं ठीक है ड्यूटी यह फंडमेंटल ड्यूटी को उनीस सो चैतर में सwangें शवन्य सिंह समयती के कहने पर कहां रखा गया है समझानि अस्मु मैते समयते किस से रिलेटे यह पंचायीदी रास रिलेटे थे पंचायी राश र sin बनीच रास रिलेटे आ समयति यह पंचाया इन वरा आजए इता ऐस्य में गठित की गए थी केंद्र राजय शंबंद से संबंद आपकी शाकरिया हाँ ठीक है जिसका आंशर हो जाएगा आपको आपका 20 सुनहिंग समझे एक किस आ निम निम ऐसे किस अनचेद में को विदिका सास्ट कहा गया है किस अनचेद को विदिका सासन कहा गया है अनचेद 1714-15-16 तो यह आपको 14 और को चाह गय है जो जिसमें हमारा मौली को अधिकार को आते है समताकी अथा उसको, एक सोग्ार card की वीटो, पावर किस अनुचेद के अंतरग्द आती हैं! अगला क्वेचन है राश्पत की वीटो, पावर होती है, वो किस अनुचेद के अंतरग्द आती है, 111, 123, 72, 61. इसका आंसर हो जाएगा 111 राश्पति की 3 बीटो पावर होती, ठीकिए वो 111 के अंतर गुजारती, 113 में राश्पति क्यों से पावर होती कौन से सक्ति होती, राश्पति की, अध्यादेश जारी करने की, जब राश्पति साहरान लगा रहते हैं, तब राषपतार राषपतार सकता चमादन कर सकता है । 72 का की से बाहततर सेपसे बढ़िआ है। सुझेट के तहत लगाता है। हैं, गला क्वेशंग लोक्षभाव उपाध्यक्जक्स के लिए चुनाव के लिए तारिक कौन ताई करता है लोगशबा उपाद्यक्स की चुनाव के लिए तारिक कौन ताई करता है राश्पत, लोगशबा अध्यक्स, प्रदान मंत्री या चुनाव आयू इसके लिए जो चुनाओं के लिए तारिक फिक्स करता है वो होता है लोक्षभा अध्यक्स क्या है लोक्षभा उपाध्यक्स के लिए चुनाओं की तारिक क्या करता है राश्पती क्या करता है राश्पती क्या करता है राश्पती लोक्षभा अध्यक्स की चुनाओं की तार उसे चुनाव का मदेश को हुवह, लोगजाबा आपका विदान सभा एक आपका राश्क्षापती है इन चनाव के ठेक आनका देखता है आप देश का चनाव आ दया है यानि कि वार्षी के वित्तिय विवरण का मतलब है आपका बजट, जो हमारा बजट होता है, उसका उल्लेग किस अनुचेद में किया गया है, 111, 112, 117 या किराणवे, तो देखो 111 में तब राजपत की वीटो पावर है, तो संसत में जो बजट का उल्लेग है वो 112, अनुचे कि विए, किराणवे में किया आता है, आपका लोकसा अध्यक्ष व उ उपादग्ष, किस जो ऐस्तान होता हो कि accent आतके लिए किराणवे का कॉंसा आर्ट के या और किराणवे, ठीक है सरसी में 2017 जो लोग लेका समय्थी है उसका गठन किया गया था पैहली वार 1921 में है उसका Better हग्षे नायदिस का मुक्हे नायदिस के मुक्हे नायदिस किसे हुच नायदिस अपना स्तीपा किसे बेजता है तो यह अपना स्तीपा तो यह भेज़ेगा आगला है राजपाल को सपत कौन दिलाता है जो राज़ा का राजपाल होता है उसको सपत कौन दिलाता है उच्छे तम नयायले का नियाधिस यानिकि सुप्रीम कोर्ट का नियाधिस भारत का राश्वदी भारत का उपराश्वदी या उच्छे नयायले के नियाधिस यानिकि नाम चुनला प्रधान मंत्रों को एक राश्ट्पतु पंचायदी राज के लिए त्रियस्त्य व्योस्ता को द्वयस्त्य व्योस्ता में बदलने के लिए किस समयत्य ने सिफारिस की थी जो पंचायदी राज के लिए समयत्य बन रही थी तो किस समयतिने यह कहा था कि पंचारी राद त्री अस्त्रे होने की जगा द्वेस्त्रे हो त्री अस्त्रे के मंदब क्या होते है सबसे छोटा ग्राम पंचायद फिर आपका छेत्र पंचायद फिर आपका जिला पंचायद यह तीन अस्तर होगे लेकिन किस समयतिने कहा था कि इसको दो अस्तर पर रखने चाहिए जिल्ला और छेटर के अस्तर पर रखने चाहिए वह कहा था आपके अशोक Mehta समिथिने बागी ये चारो समिथिये रिलेटेड पाद किस है पंचायती राध बैश्त दो अस्तर पर बाकी ने इनके क्या कहता है इसको क्या मिल्ना चाहिए समवधानिक दर्जा पंचायती राज के लिए इलम सिंध्वी समय तर्फुंगुन समय ने इसी के बाद क्या हुआ था था ठिएट्र संसोध रोगा था सब्सक्राइब करें दिल्ली को राष्ट राजदानी चेत्र श्रमिदान के कि संसोधन विदेग में गोशिद किया है जो हमारा दिल्ली यह हमारी राजदानी उसको राष्ट राजदान चेत्र श्रमिदान के द्वार गोशिद किया है याटीर संविधान संव deaths किस के लिए अभी मनें बता है पंचाय थी राज के लिए इकान वेक किसके लिए है किकर राजय सरकार में जो treaty aç काक चैनियरे राजय यसारखार मंध्रियों कि संख्या स्ंख्या मेंध्यियुक्त इसिफ्वं के ज्यादर सिंवанд यbn माने कि अगर लोग सभा में 543 सीटे हैं, इसका जो 15% है, ठीक है, उसके बराबर मंतरी हो सकते सिफ देश के सरका में, ठीक है, ऐसी यही फॉर्मला राजय के लिए लागो होता है, बावना समिदान संसोदन में क्या था, बावना समिदान संसोदन में क्या, आपका दल बदल का पहले क्या होता था, लोग अपनी पार्टी छोड़के दूसरे पार्टी में जाते थे, अब उसके एंटिडिफेक्शन लोग बना लिया है, और वो बावना समिदान संसोदन क्या, संसद में राजय पुनर गठन अधिनियम का पारित्वा, संसद में जो दुबारा राजय क पुनर गठन हुआ, उसके लिए अधिनियम का पारित्वा, उसके लिए जो अधिनियम पारित्वा वो था आपका कौन, 1956 का अधिनियम, ठीक है, निवनिमें से कौन सा राजय में आमार से सीमा नहीं बनाता है, नागालेंड, मैड़पूर, मिजोरे में त्रिपुरा, तो इ इसमा नहीं बनाता हैं, आपका मिया मार से, ठीक है, यह बांगलादेश से बनाता है, पूर्वी घाठ की सबसे उंची चोटी है, नेलगेरी, आरायकोंडा, अनाई मुड़ी यह महनरगेरी, पूर्वी घाठ की सबसे उंची चोटी है, वह आपके कौन है? नीलिकीरी, आराय कोंडा, अन्नामुडाई यह महंदगी, इसकी जो सबसे उची चोटी है, वो है आराय कोंडा, पूर्वी घाट की सबसे उची चोटी कौन है, सेकिंड नमर पे, यह है आराय कोंडा यह पूर्वी घाट की है, सबसे उची चोटी है, इसकी जो उचाई है, व भारत के प्राइदी भारत की सबसे उंची चोटी है इसकी जो ऊचाए वह आपकी 26 2625 मेहंत्र गरी मेहंद्र गरी क्या पूर्वी घाट की सेंड नमबर पूर्वी घाट की सबसे इस चोटी ०क यह आपका पूर्वी घाट पर पस्यमिघाट को चोड़ने वारे कि आपको याद रखने कि शमानसुन के द्वारा पोरो मंडल तटपर वर्सा होती है तो पहले आपको बता दू कोरो मंडल तट है क्या पोरो मंडल तट है आपका तमिलनाड वाला ठीक है तो उस तट पर वर्सा किस मानसुन के द्वारा होती है चैने वाला जो तट है ठीक है दख्णी पस्यमि मानसुन उत्तरपूर्वी मानसुन काल बैसागी ये उपिक्त में से कोई नहीं पर काफी अच्छा क्वेशन है बहत बार ये पूछा जाता है तो यह क्या उत्तरपूर्वी मानसुन जो नौर्थ इस्ट मानसुन होता है नौर्थ इस्ट मानसुन उसके दवारा क्या बारिस होती कहाँ परो मंडल तट देखों ये जैसे इंडिया है इसका प्रायदी भार जहामें पर यहां कोर देंजेकर. ही ज 떨टर है वह जो क्ली होा रिए बन्गाल के खारी वारिट दूर्ट करते है . यहें कॉरो मंडल की रहे है उत्तर पूर्ट यह पो आறा है, यह ईसे दीजा में ही एक दिम्साजू से देखो ए हो Gust Bak गाव मांसुन ऐसे उपर उठता है तो ऑपस्यमी घाठ और हमालाई में मांसुन होती है वह कौन सी हूँ हो आपकी वरती है यानिके दक्षिर प्रश्य मांसुन यह कहां बारिस करता है आपका मालावार और कॉमक liberty है को कंउकर तटपे वारिस किसे अरब सागर से उठता है थो साथ वेस्ट मांसुन होता है दक्षिर प्रशिम मांसुन प्रशिमी टिकि इसका सई आंसर हो जाएगा आपका उत्तरपूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर् किस राज्य में है जो सिमिली पाल बाय रिजर्व एरिया है वो किस राज्य में है मद्य प्रदेश उडिशा केरल ये 36 गड़ जो सिमिली पाल जिया मंडिला आरेखचे छेदर वो आपका उडिशा राजय में है मद्य प्रदेश में क्या क्या है मद्य मंडिशा में दो है जिया मंडिला आरेखचे छेदर एक पन्ना है और दूसरा है पन्च मनी पन्ना और पन्च मणी कहा है आपके मध्दब्रदिश में केरल में कौन ऐपका अगस्त मलाई केरल में है अगस्त्य मलाई यह मंडिले ऊरिक्षेः चेटर है दूसरा क्षिंए तेक है तेक है । कोङatřि कें अच्छना कमांट अमर कंठक अमर्ग कंठक और दूसरा कौन है सोचाच लम सोचाच लम सोचाच लम किसमे है आपका 36 गड़ में ये दो जैमने लाइक से था अमर्ग कंठक और सोचाच लम आपके 36 गड़ में केरल में अगस्तमलाई मद्व प्रजामा का पन्ना और पंचमणी और जो सिमली पाले का है उड़ी शव है ठीक है भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी जील कौन सी है मीठे पानी की सबसे बड़ी जील कौन सी है वूलर, शामबर, चिलका या पुलकिट भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी जील कौन सी है ए सामबर पर हुलर, सामबर, चिलका या पुलकिट इसका सही आंसर हो जाएगा आपका हुलर जील तो यह आपके जम्बू कस्मीर में है आपका कौन सा हुलर जील ठीक है तो J and K में है आपका हुलर जील सामर जील क्या है? खारे पानी के सबसे बड़ी जील है सामर जील ठीक है यह आपके राजिस्तान में चिलका जील क्या भारत की सबसे बड़ी जील है भारत की सबसे बड़ी जील आपके क्योंने चिलका जील ठीक है अब आगला है आपका यह पुलकिट जील है इसमें क्या है? इस रोका क्या है? सतीज धवन अंत्रिक्च जो सेंटर है आपका ये आपका सतीज धवन अंत्रिक्च सेंटर इस रो का कहा है ये पुलकिट चील में ये इस वो अपने रॉकेट में गर गया करते हैं इस रो उडाता है ठीक है निवन मैंसे कौन सा दीप अंडमान निकोबार दीप समु का हिस्सा नहीं है निवन मैंसे कौन सा दीप अंडमान निकोबार दीप समु का हिस्सा नहीं है हैंड़ी लॉरंस दीप ठीक है दूसरे आपका है तार मुगली दीप ठीक है कटलेंड दीप लेंड कटलेंड ये कटलेंट होगा ठीक है एंडरोड दीब निमने मैंसे कौन सा दीब अंडमान एको बार दीब समुका हिस्सा नहीं है तो लॉरेंस दीब पी अंडमान हैंरी लॉरेंस अंडमान का है कटलेंट भी अंडमान का है तारमुगली ये भी अंडमा निकोबार का है एंडरोड दीप ये आपके किसका लक्ष दीप का है एंडरोड दीप किसमें आता है लक्ष दीप को तो इसका आंसर क्यों हो जाएगा डीवाला ठीक है तो ये लक्ष दीप का सबसे बड़ा दीप है एंडरोड दीप ठीक है इसका आंसर जाएगा कावरी नदीप है कावरी नदीप है यह एक और बान है सिव शमूद्रम बान, ठीक है, चंबल, चंबल पर कौन सा है, गांधी सरोवर आपका किस पर है, चंबल पर कौन सा है, गांधी सरोवर, ठीक है, नर्मदा पर सरदार सरोवर है, नर्मदा पर कौन है, सरदार सरोवर, और महान अदीब है आपका के, परसिद क्या है, हीरा कुण बान केरा कुंड बान्ध किश्पे महानदीब है ठीक है अगला है आपका कोपेइन कोपेइन के आगे थी भारत्य जलवाई की क्या आगा था विवाजन के यहाथा ठीक कोपेन ने कोंकड मालाबार तर्ट के लिए जल्वाई वरिगी क्रण में, कौन्शे शबद परयुक्त किये हैं, कौणशे सब्द परिउक्त किये हैं पहला ऑक्षन है एस दूसरा है एडेवल्य कीसरा है एएडेवल्य कीसरा है एएएडेवल्य की और चोफर है डी एपसी तो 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 कोपेंट ने जिससे भारत्या जलवाई का वरगी करन किया था उसने कौकणों मालावार तट के लिए कौन सा परिउक किया था वो किसके लिए क्या था कोरु मंडल तट के लिए ठीक है कोरु मंडल तट के लिए एडेवल्य किसके लिए प्रायदी भारत जो प्रायदी भारत है जिसमें क्या आता है आपका प्रायदी पठारवला छेत्रा आता है वो किसके लिए क्या आता है एडेवल में आपको बता है कि इसके लिए माला बार तड के लिए ठीक है और डी एप सी इसने किया था पूर वत्तर राजिव के लिए सिक्किम और उना चल अश्रम किरपुरा मिजूरम सी जी इसने परविक किया था जो सेंट्रल मध्य भारत के क्या है अगला क्वेशन आपका चाली सो मैगनीज उत्पादन में पर्थम अस्तान पर भारत में कौन सा राजय है वह कौन सा राजय है जो मैगनीज के उत्पादन से ज्यादा करता है उडिशा करनाटक मध्य प्रदिश राजिस्तान फइक है यह और यह प्रदिश से उत्पादन करता है ऊडीश व्यादा करता कि में भारत में करनाटक क्या करता करनाटक लो आयस करनाटक किसका उत्पादन करता है वह करता किसका मैगनेश शाइड का उडिशा किसका करता है मैगनेश के साथ का उत्पाधन करता है और राजिस्तान करता जिफ्समकस ज़ाद उत्पादन क्य करता है घापर यह याद ँसके कौण से कुछ से कुछानुए करांदि है। गविश्व सबसे लंबी परवतमाला एंडीज किस महादीप में है। उत्तिरी अमेरिका, दक्षन अमेरिका, आफरीका और यूरूप जो एंडी परवत माला है वो किस महदी में है Response कि आपकी है दक्षनी अमेरिका में एंडी तक क्षने मेर्का में má आपको रौक परवत माला São चोड़ी माला गाए सब basin की सहाई है प्रायादी भारत की नदी इसकी सायग नदी निम्नमस कौन से खुए है क्रिश्न की जो अन्य सायग नदी हुआ है भीमा घाट परवा मूसी ये सारी नदियां किसके सायक है आपकी कृष्णा की अमरावती किसके सायक नदिया है कावेरी के सायक नदिया तवा तवा नर्मदा की है हेरागी किसके कावेरी की कावेरी की सायक नदिया है ठीक है और कावेरी की और जो सायक नदिया है कौन कौन सी है सिमसा और भवानी ये भी किसके सायग न दिया है ये भी कावरी की सायग न दिया तो जो खृष्णा की सायग न दिया इस ऑप्शन में उसका अंसर हो जाएगा एव अलग कोई न है नाइन डिग्री चैनल ठीक है फॉर्ट्य फोर्वा कैस क्वेशन है नाइन डिग्री चैनल किसको अलग करता है लेटिल निकोबार को ग्रेट निकोबार से मिनिकोई दीप को लक्षदीप से अंडमान को निकोबार से अंडमान दीप को निकोबार दीप से ये केचल दीप को लेटिल निकोबार दीप से, जो 9 डिगरी चैनल है, वो किस-किस को अलग करता है, यह अलग करता है, मिनिकोई दीप को लक्ष दीप से, ठीक है, जो मिनिकोई दीप है, सबसे नीचे है, ठीक है, 9 डिगरी चैनल इसको अलग करता है, लेटिल निकोबार और ग्रेट निकोबार कौन अला करता है इसको कर The Price Channel लिटिल निको बार को Great निको बार से अला करता है क्वण करता है कि केचल दिग को लिटिल निको बार से अला करता है ठीक है केचल दीप को लिटिल निकोबार से अला करता है सौम वेरो चैनल सौम वेरो चैनल अला करता है किसको लिटिल निकोबार से एक क्वेशन आता है एट डिगरी चैनल एट डिगरी चैनल किसको अला करता है एट डिग्री चैनल, एट डिग्री चैनल किसको अलग करता है, एट डिग्री चैनल अलग करता है किसको, लक्षा दीप को मौल दीप से, लक्षा दीप समू को अलग करता है कौन, मौल दीप से, ठीक है, एट डिग्री चैनल इन दोनों के बीच में है, जो लक्षा दीप का मि मेनिकोई दीप नीचे दीप मौल दीप को एडगरी चनल ना मेरी राष्ट उद्ध्यान रामेरी नेशनल पार्क किस राज्य में इस्तिद अश्रम राजिस्तान पसिम बंगाल या मेगाले तो ना मेरी कहां आपका अश्रम है चल राजिस्तान में qual llegó थे केंउलादीव कान से नेशनल पार्क है नहीं अरा है मेंगाले में वाल पाखरम नेशनल पार्क है तो यहां पर कोई है मेगालयम दूसरे नॉक नेरा नेशनल पार्क भी का है नौक रेका नौक रेका नैशनल पार्क भी राता है नौ ने वी पञच्वर्शन योजना का उद्देश घ्रईवी उनमूलण था चब्रत पंचम तीसरी ये साथ ही जो पंचवरसे योजना थी जिसका मुख्याती क्या था क्या आपका इकश्च दॉच्त कुछ अ गरीभी उनमण दैंटे हैं जो चौ सी आत्मनेर भरता तीसरी का आर्थभ्यवस्ता को आत्मने बनाना यह भी आत्म निर्थ व्यस्ता को आत्म निर्भान ना है। उत्पादन और रोजगार को बड़ावा देना है। यह कहा था साथ मी का। पांच वी छटी का कहा था गरीबी उन्मुले। कच्चे तेल के निसकर्षण की अर्थ व्यस्ता को किस खेत्र में आता है। पांच टेल के निर्थ कर्षण करते हैं वह अर्थ व्यसता के किस खेत्र में राखा गया है। आर्थ विवस्ता के कि छेत्र में रखा गया है प्रात्मिक छेत्र दुट्याग्षेत्र इन में से कोई ही नीर्या चया घला आते हैं किरशी βी भी की राख्या है और उध्खनन COM ञाम करते हैं फिल्वी निर्माण ना का नुबंडिंग आज है विद्वृस सभा चेत्र फिल्वार्ण श्वास्त्या परिवहनgt लिए विनीरमाण। क्वेशन के ग्राम वन कारेक्रम किस राजने शुरू किया। ग्रामवन कारेकर में सरू है आपका करनाट का रचल ठीक है भारत का हाल मैं ही पहला पेपरलेस नयाले बने है यह पहला पेपरलेस यानि कि बिना कागजात के वाँ के आप तक काम वोठार सब डिजिटली काम वाँ तो कौन सा है केरल का केरल हई कोड क्या बन गए है पेपर्लेस नेले बने और अंतिम enzी प्रीख कोन और आम राइपेपूर्वरेट से क्या आसा है रेपऊरोरेट से आप क्या समfundedर है bedunk मद रेपूरी तीक ने जिस दरपर बैंक कोझने जेद और ग्रहा को करण देता है जिस तो तक कारे बैंक जाने की आर्वी Iron 200 इन्डिया अन्य बैंकों कोुझ लोण लेता है वह च युऩरुया गए्ट वर्जिर्व टी अर्ट्र पर होतेanie जिस तरफे आरवे हुआने जब बैंकों से लॉन लेता है आरवे भी क्या करता है बैंकों से लॉन लेता है वो आपका रिवार्स रेपो रेट होता है ठीक है तो ये था आपका GS के 50 क्वेशन तो ऐसी आप बने रहे आप ब्राइट एजुकेशन को हमारे चैनल को जुरूष चैनल को सब्सक्राब की जरूष कि जएका लाइक जरूष कि जरूष किया कंश कि और आपने दूस्तों का सेर कॉन्हित आप कोमेंट के SI 시läल का कहसे को चानल क्वेशन को उसका जो लिंक के हो चाहिए कोई भी पेपर आपका आता है उसके के हम MCQ और जो टॉपिक वाई जो सीरीज आपकी चल रही है उसको हम क्या करते हैं जारी रखते रहेंगे आपका हमको चाहिए सपोर्ट आपके सपोर्ट से में मोटिवेशन मिलता है इसलिए हम आपको ऐसी वीडियो लेते र जाली रहा है उससे भी आपके जोईन कर दो यह वी सारी क्वेशन आपके डियालेड में देखने को मिल सकते हैं